Hello greetings to all of you, welcome to Him Rakshak. तो स्वागत है आप सभी का आज की इस Video में। आज हम बात करेंगे Hindi Section के नेक्स्ट मॉक टेस्ट की। इसमें आपके लिए लगभग हैं 16 से 18 क्वेश्चन, तो आपको ये Video एंड तक जरूर देखनी है और एंड ऑफ द Video आपको कमेंट बॉक्स में अपना अपना स्कोर बताकर जाना है। दोस्तों, यदि आप इस चैनल पर पहली बार विजिट करें तो मैं आपको बता दूं कि आपको इस चैनल पर HP Police की प्रॉपर तैयारी करवाई जाती है, गाइडेंस प्रोवाइड की जाती है, इसलिए आपको चैनल पर बने रहना है, चैनल को subscribe करना है, बेल आइकन जरूर प्रेस करना है। चलिए मूव करते हैं पहले question in serial number fifty seven की ओर। आपको बताना है दाता शब्द का स्त्रीलिंग शब्द क्या है? दाती, दात्र, दात्री, यात्री। उम्मीद करता हूँ आपको आंसर जरूर आता होगा। तो इस क्वेश्चन का आपका सही जवाब है option number C is the right one. Next question है आपका फिफ्टी एट्थ। इस Video का सेकंड क्वेश्चन चल रहा है, आपने क्वेश्चन गिन लेने हैं और लास्ट में बताना है कि आपके मार्क्स कितने आए हैं। लड़का पेड़ से गिरा में कौन सा कारक है? अपादान कारक, संप्रदान कारक, कर्म कारक, अधिकरण कारक। उम्मीद करता हूँ अभी तक आपने आंसर जरूर दे दिया होगा। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है option number A is the right answer. Next question है आपको क्वेश्चन नंबर 59। निम्न शब्द में अधिकरण कारक का प्रयोग हुआ है। वाहनारूढ़, सत्ताधीश, गंगाजल, रेखा चित्र। उम्मीद करता हूं आपने आंसर जरूर दे दिया होगा। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है option number A is the right one. Next question है क्वेश्चन नंबर 60। को से किस कारक चिन्ह का बोध होता है? कर्म कारक, करण कारक, संप्रदान कारक, अधिकरण कारक। उम्मीद करता हूं आपने आंसर जरूर दे दिया होगा। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है option number A is the right one. Next question की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 61, 62, 63। हे राम तुम कहाँ हो वाक्य में कौन सा कारक है? संबंध, संबंध, अधिकरण कारक, संबोधन कारक, अपदान कारक। उम्मीद करता हूँ अभी तक आपने आंसर जरूर दे दिया होगा। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है option number C is the right one. Next question है आपका क्वेश्चन नंबर 62। ठठेरा शब्द का लिंग परिवर्तित कीजिए। ठठेरी, ठठारी, ठठेरिन, ठठेरिणी। उम्मीद करता हूं अभी तक आपने आंसर जरूर दे दिया होगा। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है option number C is the right answer. Next question है आपका क्वेश्चन नंबर 63। देश रक्षा के लिए प्रत्येक व्यक्ति नागरिक को डैश रहना चाहिए। संबंध, उदत, उदत, प्रबुद्ध। उम्मीद करता हूं आपने आंसर जरूर दे दिया होगा। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है option number B is the right one. Next question की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको क्वेश्चन नंबर एटीएथ।
वाक्य में प्रयुक्त शब्द क्या कहलाता है? शब्द रूप, ध्वनि रूप, संज्ञा, स्वर। उम्मीद करता हूं अभी तक आपने जवाब जरूर दे दिया होगा। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है option number A is the right one, शब्द रूप। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 81, हर भाषा में शब्दों से शब्द रूप बनने वाले प्रत्ययों को क्या कहा जाता है? रूप साधक, शब्द साधक, ए और बी दोनों, इनमें से कोई नहीं। उम्मीद करता हूं आपने आंसर जरूर दे दिया होगा। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है option number C is the right one. Next question है आपका क्वेश्चन नंबर 82, लड़का शब्द में कौन सा प्रत्यय है? ए प्रत्यय, ओ प्रत्यय, शून्य प्रत्यय, ओ प्रत्यय। उम्मीद करता हूं अभी तक आपने आंसर जरूर दे दिया होगा। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है आपका option number C is the right one. Next question की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर 83, 84, 85। हिंदी में संज्ञा शब्दों के रूप रचना किन तीन इकाइयों से संबंधित नहीं है? वह विकल्प है लिंग, वचन, परसर्ग, स्वर। उम्मीद करता हूं आपने आंसर जरूर आता होगा। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है आपका option number D is the right one. Next question है आपका आनी प्रत्यय से बनने वाले स्त्रीलिंग शब्द नहीं है। नौकरानी, मेहतरानी, लाला, चौधरानी। उम्मीद करता हूं आपने आंसर जरूर दे दिया होगा। तो इस क्वेश्चन का सामने उत्तर दिख रहा है B C is the right answer, Lala. Eighty fifth question क्या है? पानी आयन में कौन सा प्रत्यय है? ई, या, आइन, आनी। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है आपका option number C is the right answer. Next question की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको क्वेश्चन नंबर 87, दर्शक शब्द में के लिंग व प्रत्यय की पहचान करें। पुल्लिंग आनी, स्त्रीलिंग अक, पुल्लिंग अक, स्त्रीलिंग अ। उम्मीद करता हूं आपने आंसर जरूर दे दिया होगा। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है option number C is the right answer, pulling अक। नेक्स्ट 88 क्वेश्चन क्या है? भवानी शब्द को पुल्लिंग में बदलें। बबा, भवानी, बब, सभी गलत। उम्मीद करता हूं आपने आंसर जरूर दे दिया होगा। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है option number C is the right one. Eighty ninth question क्या है? समूहवाची शब्द की पहचान करें। लेखकगण, पानी, बय, दान। उम्मीद करता हूं आपने आंसर जरूर दे दिया होगा। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है option number A is the right answer. Next question की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर 19, निम्नलिखित शब्दों में बहुवचन शब्द नहीं है। पैसे, छाता, गायें, पुस्तकें। उम्मीद करता हूं आपने आंसर जरूर दे दिया होगा। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है option number B is the right one. Next question की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 91। अकारांत शब्दों के अंतिम आ के स्थान पर ए प्रत्यय लगे शब्द में इतर शब्द की पहचान करें। लोटे, मुर्गे, रुपए, कविताएं। उम्मीद करता हूं आपने आंसर जरूर दे दिया होगा। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है option number D is the right one. Next question की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 108। निम्नलिखित वाक्यों में से कौन सा वाक्य कृतवाचक में बदला गया है? आज घूमने चला जाए, कल देर तक पढ़ें, बालकों द्वारा खेला जाएगा, लड़कों के द्वारा खूब पढ़ा जाएगा, पढ़ा गया। उम्मीद करता हूँ आपने आंसर जरूर दे दिया होगा। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है option number B is the right one. Next question is the last question of the video. सुमिलित कीजिए, मैच द फॉलोइंग है आपका। सूची एक और सूची दो, स्त्रीलिंग शब्द हैं और प्रत्यय हैं। स्वाभिमानी लेखिका धैर्यवती मोरनी, अनी, इनी, बती, इका। उम्मीद करता हूँ आपने आंसर जरूर दे दिया होगा। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा, सोच कर दीजिए उत्तर। आप सभी को जरूर आता होगा इस, इसका उत्तर। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है, चलिए मिलान करते हैं। पहला आपका कनेक्ट होगा सेकंड से, दूसरा लेखिका का प्रत्यय है इका, सी का प्रत्यय है आपका बती और मोरनी का अनी। Means option number B is the correct one. आपको बताना है कि आपके 20 में से कितने मार्क्स आए हैं। यदि आपके 17 प्लस मार्क्स हैं तो वेल एंड गुड, आपकी तैयारी बहुत ही अच्छी चली हुई है। यदि आपके इससे लो मार्क्स हैं तो आपको और ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है, निराश नहीं होना है। यदि आपको ये Video हेल्पफुल लगी तो आप इस Video को एक Like कर सकते हैं, because आपके एक Like से हमें मोटिवेशन मिलता है। Video को ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों में शेयर करें। इस Video में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट Video में। तब तक आप खुश रहिएगा, पढ़ते रहिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय हिमाचल।